जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 5 जून और 6 जून 2021 के तुला राशिफल के बारे में। तुला राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों की स्थिति कैसी होगी, क्या योग बनेगा और उनका प्रभाव आपकी दिनचर्या पर कैसा होगा, जानेंगे आपके जीवन से जुड़े हर क्षेत्र के बारे में, शिक्षा से लेकर प्रेम जीवन, पारिवारिक जीवन, दाम्पत्य जीवन, करियर, नौकरी, दुकान, हर चीज़ के बारे में बात करेंगे। बस आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा निवेदन है, वीडियो को अंत तक देखें, वीडियो को लाइक करें और चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहेंगी। तो चलिए इन दो दिनों के तिथि नक्षत्र की बात कर लेते हैं। 5 जून का जो दिन है ये ज्येष्ठ मास का शनिवार है, ये प्रथम शनिवार है और कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि है। इस एकादशी को अपरा एकादशी कहा जाता है और ये एकादशी 5 जून से शुरू होकर 6 जून की सुबह तक रहेगी। इस दिन रेवती नक्षत्र रहेगा, सौभाग्य नाम का योग बनेगा, चंद्रमा मीन राशि में है, सूर्य वृषभ राशि रोहिणी नक्षत्र में है और इस दिन का अभिजीत मुहूर्त है सुबह ग्यारह बजकर बावन मिनट से दोपहर बारह बजकर अड़तालीस मिनट तक। 6 जून एकादशी तिथि सुबह छः बजकर उन्नीस मिनट तक है, तो यानी दो दिन की एकादशी हो चुकी है। एक 5 जून को है और 6 जून जो सूर्य उदय होगा तब एकादशी तिथि रहेगी। तो यानी ये दो दिनों में आप अगर सूर्योदय के समय तिथि के हिसाब से करते हैं तो 6 जून को आपको करनी है, नहीं तो 5 जून को आपको करनी है। अश्विनी नक्षत्र है, शोभन नाम का योग बनेगा। चंद्रमा राशि बदलकर मेष राशि में आ चुके हैं, मंगल की राशि में चंद्र आ चुके हैं और चंद्र की राशि में मंगल बैठे हुए हैं। तो यहाँ भी स्थितियाँ जो हैं थोड़ी अनुकूल हैं। सर्वार्थ सिद्धि योग बनेगा इस दिन। इस दिन का अभिजीत मुहूर्त है सुबह ग्यारह बजकर बावन मिनट से बारह बजकर अड़तालीस मिनट तक। तो ये थी ग्रह नक्षत्रों की स्थिति। अब बाकी अगर ग्रहों की बात करें तो देखिए बुध वक्री हो चुके हैं, शनि मंगल आमने सामने हैं। जैसे ही मंगल का राशि परिवर्तन हुआ तो मंगल और शनि दोनों आमने सामने हुए। मंगल चंद्र की राशि में है तो लक्ष्मी योग बना और अब चंद्रमा मंगल की राशि में मेष राशि में होंगे 6 जून को। तो पहले 5 जून का दिन जानते हैं, ये 5 जून का जो दिन है ये कैसा रहेगा। तो इस दिन आप अपने ऑफिस में अपने कामकाज को जल्दी से ख़त्म करके और जल्दी काम करके बाहर निकलना चाहेंगे, यानी जल्दी निकलने की कोशिश करेंगे और उन कामों को करेंगे जो काम आपको बेहद पसंद है। कुछ अगर आपने उधार लिया हुआ था तो उधारी के लिए कुछ आपके पास लोग आ सकते हैं, तो उन्हें नज़रअंदाज करना बिल्कुल भी अच्छा नहीं होगा। तो ये इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। घरेलू मामलों में आपकी ज़्यादा शिरकत होगी, घरेलू मामलों की तरफ आप ज़्यादा सक्रिय रहेंगे और अपने जो कामकाज का हिसाब रखना है उसके लिए ये दिन काफ़ी अच्छा रहेगा।
इस दौरान आपको कोई सरप्राइज़ मिल सकता है, ये अपने जीवन साथी की तरफ से भी मिल सकता है जो आपके लिए खुशियों भरा रहेगा। आर्थिक दृष्टि से देखा जाए तो ये दिन काफ़ी अनुकूल रहने वाला है आपके लिए। कुछ गलतफहमी अगर परिवार में सदस्यों के बीच थी तो वो गलतफहमी दूर होती दिखेगी। दाम्पत्य जीवन सुख में रहेगा। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन थोड़ा मेहनत करने वाला रह सकता है, नकारात्मक भी रह सकता है, तो आपको थोड़ा ध्यान ज़रूर रखना है। आज आप कोई आ, काम आपको पूरा करने में किसी के सहयोग की आवश्यकता होगी तो आप सहयोग मांग सकते हैं। समय आने पर आप भी उनकी मदद कर सकते हैं, जिससे आपका काम पूरा हो जाएगा, आपकी ज़रूरतें पूरी होंगी। पैसों से जुड़े मामलों के लिए ये दिन ठीक ठाक साबित होगा। पिता की सेहत थोड़ी ख़राब रह सकती है, तो पिता की सेहत का ध्यान रखना है और अपनी सेहत का भी थोड़ा ध्यान रखना है। लव लाइफ की बात करें तो लव लाइफ में आज कुछ विवादित स्थितियां हो सकती हैं, तो वहाँ भी ध्यान आपको ज़रूर रखना होगा। बाकी आपके दोस्तों के साथ अच्छा समय बीतेगा। कुछ लोगों के लिए आज का दिन एक खूबसूरत दिन में तब्दील हो सकता है। जो आप सोचेंगे उसके उसे पूरा करने की भी इच्छा आपके अंदर रहेगी और उसे पूरा भी आप कर पाएंगे। कुछ इस राशि के जातक जो काफ़ी दिनों से व्यस्त थे उनको आज फुर्सत का पल मिलेगा और अपने परिवार के साथ समय बिताने का मौका भी उनको मिलेगा। धार्मिक कार्यों में भी मन लगेगा, जिससे मानसिक मानसिक शांति का अनुभव आप कर पाएंगे। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो 5 जून का जो दिन है ये आपके लिए कई तरह से अनुकूल बना हुआ है। अब 6 जून की बात करते हैं तो 6 जून एकादशी तिथि, एकादशी तिथि दोनों ही दिन है। आप जिस दिन भी एकादशी तिथि आप मनाते हैं तो अगर आप व्रत रखते हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर व्रत नहीं रखते हैं तब भी आप इस दिन भगवान विष्णु की पूजा अर्चना ज़रूर करें, उनको तुलसी दल अर्पित करें। शाम के समय तुलसी के पौधे के पास आप एक घी का दीपक जलाएं, तुलसी के साथ परिक्रमा करें और इस मंत्र का जप ज़रूर करें। आप पूरे दिन भी इस मंत्र का जप मन ही मन कर सकते हैं, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। तो ये दिन आपके लिए भगवान विष्णु के आशीर्वाद का दिन होगा। बाकी 6 जून के अगर राशिफल की बात करें तो इस राशि के जो जातक राजनीति के क्षेत्र से जुड़े हैं या फिर सामाजिक जीवन से जुड़े हुए हैं, किसी सामाजिक संस्था से जुड़े हुए हैं, उनके लिए आज का दिन बहुत शुभ रहने वाला है। आपका मान सम्मान बढ़ेगा इस दिन, आप की कुछ अच्छे लोगों से मुलाकात होगी, आपका जनसंपर्क बढ़ेगा, तो ये दिन उन लोगों के लिए काफ़ी अनुकूल है। आप आयात निर्यात का काम करते हैं, विदेशी कंपनी में कार्य करते हैं या विदेशी कार्य व्यापार से जुड़े हैं तो उन लोगों के लिए आज का दिन काफ़ी बेहतर रहेगा। मल्टीनेशनल कंपनी में कार्य करते हैं तो भी विदेश से ज़्यादा लाभ मिलने की उम्मीदें बनी हुई हैं।
अपने भाग्य से ज़्यादा अपने कर्म पर भरोसा करना सीखें बस, यानी कर्म पर ज़्यादा भरोसा करना है, उसके बाद भाग्य भी आपका साथ देगा और इसी एक आधार पर आप तरक्की पा सकते हैं। एक चीज़ से ज़रूर ध्यान, एक चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें कि जुआ सट्टा जैसी चीज़ों से दूर रहे, क्योंकि अभी शनि और मंगल दोनों आमने सामने में हैं और शनि वक्री भी हो चुके हैं, तो इस दौरान इन चीज़ों से आपको दूर रहना होगा, वरना ये आपके जीवन में कुछ नकारात्मक पहलू लेकर आ सकते हैं, कोई परेशानी में आपको डाल सकते हैं। इस दिन आपको अपने पारिवारिक जीवन में खुद को शांत रखना होगा। जीवन साथी से कोई मतभेद की स्थिति हो सकती है, किसी बात को लेकर आपसे सहमति ना हो तो उसमें आपको थोड़ा सा शांत रहना होगा। माता के साथ अच्छा समय होगा, माता आपकी काफ़ी सपोर्टिव होगी, किसी बात का समर्थन अगर आपको चाहिए था तो वो समर्थन आपको मिलेगा। कुछ खर्चे का योग है, घर के कुछ सामान या साजो सामान पर आज कुछ खर्चा हो सकता है। आपके भाई बहनों का पूर्ण सहयोग प्राप्त होगा, उनके सहयोग से कुछ काम भी बनेंगे। और इस राशि के जो जातक अविवाहित हैं या आपके बच्चे हैं और वो शादी के योग्य हैं तो उसके लिए बहुत अच्छा समय है। अगर बार बार रिश्ते की बात टल रही थी तो वो बात आज पक्की हो सकती है। 6 जून के दिन शुभ दिन है विवाह जैसी बातों के लिए। विवाह का प्रस्ताव आता है तो वो प्रस्ताव भी आपका मंजूर हो सकता है। जो बातें टल रही थी वो भी तय हो सकती है। प्रेम जीवन में प्रेमी के साथ अनबन रहेगी। ऊंची वाणी और क्रोध ये आपसी जो आपसी रिश्ता है उसमें कटुता ला सकते हैं, तो यहाँ ध्यान रखना है। हालांकि आप एक मजबूत व्यक्ति होते हैं तो आप हर चीज़ों को हैंडल करना, हर चीज़ों को संभालना जानते हैं। कुछ लोग इस राशि के आज पूरा दिन बिजी भी रहेंगे, मोबाइल, सोशल मीडिया ऐसी चीज़ों पर बिजी रह सकते हैं। ऐसे में समय का आपको ज़रूर ध्यान रखना है कि अपने काम को अपने सही समय पर करना है, क्योंकि समय निकल गया तो आपका काम भी पूरा नहीं होगा और कार्य में नुकसान हो जाएगा, तो इस चीज़ का ध्यान रखें। बाकी हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।